अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त, आपका टीचर Munir Aziz आपके लिए आज लेकर आया हूँ वेब डिज़ाइनिंग की क्लास नंबर दो और आज हम देखेंगे कि काम किस तरह से होता है। पिछली क्लास में हमने कुछ बेसिक इंट्रोडक्शन पढ़ा था कि वेबसाइट क्या होती है, कितने टाइप की वेबसाइट होती हैं, कौन-कौन सी टेक्नोलॉजीज़ हैं जिनकी मदद से वेबसाइट या वेब पेज क्रिएट किया जा सकता है। तो आज हम देखेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि HTML, सबसे पहले हम HTML देखेंगे, उसके बाद CSS देखेंगे, फिर हम जावास्क्रिप्ट देखेंगे और इसके अलावा फिर हम देखेंगे अगर आप लोगों का अच्छा रिस्पांस आता है तो इसमें बहुत सारी नई टेक्नोलॉजीज़ भी हैं जो कि हम देख सकते हैं, जिसमें जे क्यूरी, एंगुलर जे एस है और बहुत सारी हैं। तो फिलहाल हम स्टार्ट करते हैं HTML से। ओके, तो HTML पे काम किस तरह से किया जाए, HTML पे काम करने के लिए जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत होती है, तो ये कुछ एडिटर्स के नाम मैंने लिखे हैं, जिसमें सबसे बेसिक है नोटपैड। आपके पास अगर कोई सॉफ्टवेयर नहीं है तो डोंट यू वरी, आप नोटपैड के ज़रिए भी वेब पेज को क्रिएट कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले नोटपैड से ही स्टार्ट करेंगे। रीज़न के एडिटर अगर हम यूज़ करते हैं ड्रीम वीवर, तो ड्रीम वीवर में बहुत सारा कोड ऐसा होता है जो आपको लिखा लिखाया मिल जाता है, तो उससे आपकी जो प्रैक्टिस होगी, आपको जो कोडिंग होगी वो याद नहीं होगी। तो इसलिए हम सबसे पहले देखेंगे कि नोटपैड पे किस तरह से HTML पे काम किया जा सकता है। गाइस, सबसे पहले HTML को कोड करने के लिए हम नोटपैड लेंगे और नोटपैड के ऊपर हम काम करेंगे। तो HTML tag बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि HTML के टैग्स को माइंड में रखने के लिए मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देना चाह रहा हूं। तो जैसे कि सब टीचर्स का एक अपना एक स्टाइल होता है, तो मेरा भी एक तरीका है। मैं चाहता हूं कि जो भी स्टूडेंट काम कर रहा हो वो प्रॉपरली उसको अंडरस्टैंड करके करे, उसको समझ के करे। तो हम यहाँ पर आते हैं, यहाँ पे देखिए मैंने डी के डी ड्राइव में मैंने एक वेब डिज़ाइनिंग की क्लास का एक फोल्डर बनाया है, उसमें इमेजेस का एक फोल्डर है। इमेजेस के फोल्डर पे आते हैं तो यहाँ पे मैंने दो इंटरनेट से लेटर हेड डाउनलोड किए हैं। तो मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ आपको। देखें, ये एक लेटर हेड का सैंपल है और इसके साथ ही आप आएँ तो ये एक दूसरा लेटर हेड का सैंपल है। इन दोनों में जो कॉमन चीज़ है वो कॉमन चीज़ क्या है कि लेटर हेड बेसिकली एक कंपनी का डॉक्यूमेंट होता है जिसके टॉप पर एक कंपनी का लोगो होता है, उसके कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह सारी चीज़ें मौजूद होती हैं। बीच में ये जो पूरा एरिया होता है ये खाली एरिया होता है जिसके अंदर आप किसी भी किस्म का कंटेंट लिख सकते हैं। सेम चीज़ आप यहाँ पे भी देखें कि यहाँ पे एक लोगो सा बनाया हुआ है, जो भी आपकी कंपनी का नाम है वो आप यहाँ पे सब दे सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपका डमी टेक्स्ट लिखा हुआ है ये, और यहाँ पे एक इसका बॉटम है यानी footer जिसके ऊपर कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह हैं। तो इसमें हेडर है, हेडर के साथ footer है और बीच के अंदर ये पूरा जो एरिया है ये इसका बॉडी का एरिया है, यानी कंटेंट है, इसमें एक कंटेंट आना है। सेम चीज़ इसमें हेडर है, footer पे इतना कुछ खास नहीं है, बस सिग्नेचर दिया हुआ है। तो ये एक स्टैंडर्ड रूल है जो कि हम समझते ही हैं कि कभी भी ऐसा नहीं होगा कि कंपनी का लोगो और इसकी ये सारी चीज़ें नीचे होंगी और डॉक्यूमेंट के जो भी डिस्क्रिप्शन है वो ऊपर आएगा। तो ये बात बताने का मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना है कि जब भी कंपनी का कोई डॉक्यूमेंट जाता है, तो मिसाल के तौर पे ये मेरी कंपनी है, इसमें अगर मैं कोई अपॉइंटमेंट लेटर देता हूँ तो यहाँ पे अपॉइंटमेंट लेटर की हेडिंग आएगी, अपॉइंटमेंट लेटर का टोटल कंटेंट जितना भी होगा वो सब यहाँ आएगा। मैं कोई इंक्रीमेंट लेटर देता हूँ, मैं कोई एप्लीकेशन देता हूँ, कुछ भी देता हूँ, तो मेरा हेडर और footer सेम रहेगा। बीच में जो कंटेंट एरिया है, बीच की जो बॉडी है पेज की, इसके अंदर कंटेंट चेंज होता रहेगा। तो यही चीज़ हम अपने जहन में रख के अगर हम काम करें HTML पे, तो HTML में भी पेज का स्ट्रक्चर बनाया जाता है। तो पेज का स्ट्रक्चर बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, HTML का कोड लिखेंगे। नोटपैड आपके सामने मैंने खोल लिया है, इसका फॉन्ट साइज थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ और यहाँ पे हम एंगुलर ब्रैकेट ओपन करेंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे HTML, angular bracket close किया, फिर उसके बाद फिर दोबारा एंगुलर ब्रैकेट ओपन किया, स्लैश लिखा और HTML लिखने के बाद एंगुलर ब्रैकेट क्लोज कर दिया। तो आप देख सकते हैं इन दोनों टैग्स के अंदर ये टैग कहलाते हैं। टैग का मतलब TAG tag, इसको टैग भी कहते हैं और एलिमेंट भी कहते हैं, HTML element या HTML tag. तो आप अगर कहीं ऑनलाइन किसी वेबसाइट पे अगर HTML element भी लिखा हुआ देखें तो आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये आपके HTML element या HTML tag कहलाते हैं। तीन तरह के टैग होते हैं, एक होता है आपका ओपनिंग टैग, दूसरा होता है आपका क्लोजिंग टैग और तीसरा होता है आपका स्टैंड अलोन टैग। इस ओपनिंग और क्लोजिंग से मतलब कि HTML यहाँ से स्टार्ट हुई और ये स्लैश लगाने का मतलब ये कि यहाँ पे HTML close हो गई। स्टैंड अलोन टैग्स काफ़ी सारे होते हैं, फिलहाल हम उसके ऊपर बात नहीं करेंगे, अभी हम काम करेंगे सिर्फ इन टैग्स के ऊपर। तो HTML के ऊपर हमने वेब पेज बनाना है तो हमने HTML का टैग ओपन किया, HTML का टैग क्लोज किया, इसके बीच के अंदर जितना भी एरिया है यहाँ पर हम, हम वही ट्रिक अपनाएंगे जो कि हमने लेटर हेड के ऊपर देखी थी कि किसी भी वेब पेज के ऊपर भी एक हेडर होता है, एक उसकी एक बॉडी होती है, उसका एक footer होता है। तो सबसे पहले हम टैग खोलेंगे हेड और स्लैश लगा के मैं कहूँगा हेड, तो हेड क्लोज हो गया, हेड के बाद आ जाएगी बॉडी, बॉडी का टैग ओपन हुआ, स्लैश लगा के बॉडी का टैग बंद कर दिया।
और यहाँ से इसको हम कर लेते हैं। अभी हम footer पे काम नहीं करेंगे। तो बॉडी और हेडर में फ़र्क क्या है कि हेडर में जो चीज़ होगी वो वहीं की वहीं रहेगी, जबकि बॉडी के अंदर हम कंटेंट जो भी हमारे पेज का होगा वो चेंज होता रहेगा। मैं इसको सबसे पहले सेव करना सिखाता हूँ कि एक दफ़ा फिर मैं इसको दिखा देता हूँ। बहुत ही सिंपल है। आपने सबसे पहले HTML open करना है। आप अपने जहन में सिर्फ एक चीज़ रखें कि आपने जो टैग ओपन करना है आपने उसी वक्त उसको क्लोज कर देना है। तो आपने HTML open किया, स्पेस देके आपने स्लैश HTML लिखा, क्लोज कर दिया। फिर इस टैग के अंदर आके आपने यहाँ पे हेड, इसको याद रखने का तरीका सिर्फ ये है कि आप अपनी बॉडी स्ट्रक्चर पर नज़र अगर डालेंगे तो सबसे पहले हेड होता है, फिर बॉडी होती है, फिर footer होता है। तो वही चीज़ आपने इस पेज को भी देनी है। आपने हेड लिखा, स्लैश के साथ आपने हेड को क्लोज कर दिया। हेड के फ़ौरन बाद आप यहाँ पे बॉडी लिखेंगे और बॉडी का टैग क्लोज कर देंगे। तो ये बहुत सिंपल सा है, ये बहुत ही बेसिक से टैग बताऊंगा मैं आपको आज। यहाँ तक होने के बाद अब हम सबसे पहले क्या करते हैं कि हम इस फाइल को सेव करना सीखते हैं। मैं आता हूँ फाइल में, यहाँ पर आके कहता हूँ सेव। तो सेव में आके मैं इसको डी ड्राइव के अंदर वेब डिज़ाइन की क्लास में यहाँ पर मैं इसको नाम दे देता हूँ HTML class 2। ये मेरी फाइल का नाम होगा, मगर इसको HTML page convert करने के लिए हम लिखते हैं यहाँ पे डॉट HTML, यानी आप फाइल का नाम कुछ भी रखेंगे उसके आगे आपने डॉट HTML लगाना ज़रूरी है। तो मैं इसको सेव कर लेता हूँ, यहाँ पर आके देखते हैं। तो यहाँ पे देखें आपको ये ब्राउज़र का आइकॉन बना हुआ नज़र आ रहा है। मैं जैसे ही इस पर डबल क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखें ये एक इसका टाइटल लिखा हुआ आ रहा है कि HTML class two dot HTML, और ये एक पूरा ये जो वाइट एरिया आपको नज़र आ रहा है ये है पेज की बॉडी, और ये जो ऊपर वाला हिस्सा है ये है पेज का हेड। तो इसी को हम यहाँ पे देखते हैं कि हेड में क्या काम हो सकता है और बॉडी में क्या काम हो सकता है। तो हेड में हम सबसे पहले लिखेंगे टाइटल। टाइटल, टाइटल का टैग ओपन किया, स्लैश लगाया, टाइटल का टैग क्लोज किया। अब इस टाइटल के बीच में हम लिखेंगे HTML basic tags, ठीक है जी। और मैं यहाँ से आके इसको सेव करूंगा। मैं इस पेज पर आके अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि HTML class two dot HTML लिखा हुआ है इसका टाइटल। जैसे ही मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो यहाँ पे वो टाइटल आ गया जो मैंने टाइटल के टैग में दिया था। यहाँ पे हम देख सकते हैं, ठीक है जी। ये हेड के अंदर दे दिया। अब बॉडी में आ जाते हैं। बॉडी के अंदर काम करेंगे हम बहुत ही सिंपल सा कि अगर हमें अपने पेज के ऊपर कोई हेडिंग लिखनी है तो हम यहाँ पे एंगुलर ब्रैकेट ओपन किया, हमने लिखा एच वन और स्लैश लगा के एच वन क्लोज, और यहाँ पे लिख दिया हेडिंग नंबर वन। मैं इसको फिर एक दफ़ा सेव करता हूँ। आप कंट्रोल एस से भी सेव कर सकते हैं और यहाँ से आके आप इसको F5 से भी रिफ्रेश कर सकते हैं। तो ये देखें आपको बॉडी के टैग में नजर आया हेडिंग नंबर वन। सेम चीज मैं यहाँ पे लिखता हूँ H two heading number two. H two को मैंने क्लोज किया, सेव किया। यहाँ पर आके मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो देखें हेडिंग नंबर टू। इसी तरह से मैं अगर इसको कॉपी पेस्ट करूं तो HTML में बेसिकली छह टाइप की हेडिंग्स होती हैं। तो यहाँ पे हम छह की छह हेडिंग्स को देख लेते हैं और यहाँ पर हम जुमला तो खैर जो भी चाहें लिख सकते हैं। सेव किया मैंने इसे। यहाँ पर आके जैसे ही मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो देखें हेडिंग नंबर वन से लेके हेडिंग नंबर सिक्स तक आपके सामने मौजूद है। तो हेडिंग नंबर सिक्स जो है वो सबसे छोटी होती है, हेडिंग नंबर वन जो है वो सबसे बड़ी होती है। तो ये थी आज की क्लास, हम इसको यहीं तक रखते हैं। नेक्स्ट क्लास में जो है थोड़ा सा और काम करेंगे। ये देखने में बहुत ही आसान लग रहा होगा आपको, और अगर मुश्किल भी लग रहा है तो आप मुझे कमेंट्स के अंदर ज़रूर बताएं, मैं आपको INSHALLAH ज़रूर गाइड करूंगा। इसको देख देख के इसकी प्रैक्टिस कीजिए। मिलते हैं मेरी अगली क्लास में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।